Hello everyone, this is Shamshad here. Today we are going to study operational amplifier. Okay, इससे पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से समझा था कि ट्यून्ड एम्पलीफायर क्या होता है, इसका प्रैक्टिकल लाइफ में, हमारे रियल लाइफ में क्या एप्लीकेशन है, और हम लोगों ने समझा था कि रेडियो और टेलीविज़न जो हम लोग देखते हैं उस पर किसी भी चैनल को ट्यूनिंग कैसे होता है, यानी कैसे उसका फ्रीक्वेंसी चेंज होता है और पार्टिकुलर फ्रीक्वेंसी को हम ट्यून करके उस पर अपने डिवाइस को ऑपरेट कर पाते हैं किस तरह से। ओके, ये सारा कुछ हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर लिया था। आज का जो टॉपिक है हमारा वो है ऑपरेशनल एम्पलीफायर, जिसको शॉर्टकट में हम लोग op-amp भी कहते हैं। ओके, तो आज हम लोग जानेंगे कि ये ऑपरेशनल एम्पलीफायर होता क्या है और ये कैसे काम करता है, ये कैसे काम करता है और इसका डिफरेंट टाइप्स ऑफ एप्लीकेशन क्या है, ये सारा कुछ आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो डिस्कस करने से पहले मैं सिंपली आपको ये बताना चाहता हूँ कि op-amp इसका शॉर्टकट नाम है, पूरा इसका नाम है ऑपरेशनल एम्पलीफायर। ओके, तो ऑपरेशनल एम्पलीफायर दो वर्ड से मिलकर बना है, ऑपरेशनल और एम्पलीफिकेशन। तो ये एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस है जो दो काम को परफॉर्म करता है, दो वर्क को परफॉर्म करता है। एक मैथमेटिकल ऑपरेशन को ये परफॉर्म करता है। मैथमेटिकल ऑपरेशन मतलब क्या हो गया, जैसे जैसे आपका एडिशन हो गया, सब्सट्रैक्शन हो गया, मल्टीप्लिकेशन हो गया, इंटीग्रेशन हो गया, ओके, इंटीग्रेशन हो गया, डिफरेंशिएशन हो गया, ये सारे ऑपरेशन को क्या करता है, ये परफॉर्म करता है। यानी हम लोग ऑपरेशनल एम्पलीफायर को एज ए adder यूज कर सकते हैं, एज ए subtractor बना सकते हैं, एज ए Integrator बना सकते हैं, एज ए differentiator बना सकते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट मतलब डिफरेंट डिफरेंट एप्लीकेशन जब हमको परफॉर्म करना होता है तो हम op-amp के कनेक्शन को अलग अलग तरीके से अलग अलग कंपोनेंट के साथ जोड़कर डिफरेंट डिफरेंट फंक्शन के लिए यूज करते हैं। ओके, और दूसरा काम इसका क्या है, एज ए एम्पलीफायर। तो ये op-amp जो है वो दो काम को परफॉर्म, दो काम को करता है, एक मैथमेटिकल ऑपरेशन परफॉर्म करता है और दूसरा एम्पलीफिकेशन का काम करता है। क्लियर? तो आपसे कोई पूछे कि व्हाट इज op-amp, तो सिंपल आप बता सकते हैं operational amplifier is a semiconductor device या electronics device which is used to perform mathematical operations such as addition, subtraction, integration, differentiation, etc., as well as it perform amplification property. क्या करता है ये, मैथमेटिकल ऑपरेशन को तो परफॉर्म करता ही करता है, साथ में एम्पलीफायर की तरह भी वर्क करता है। इसीलिए इसका दो रोल है, to perform mathematical operation as well as amplification. इसलिए कंबाइंड रूप से इसको हम लोग क्या कहते हैं, ऑपरेशनल एम्पलीफायर। क्लियर? नाम से समझ में आ गया, ऑपरेशनल का मतलब मैथमेटिकल ऑपरेशन और एम्पलीफायर का मतलब क्या है, एज ए एम्पलीफायर इसको यूज करते हैं। तो चलिए इसके अगर हम सिंबल की बात करें तो ये बेसिकली दिखता कैसा है, तो ये इस तरह का दिखता है, जिसमें कितना होता है, तीन टर्मिनल होता है, दो इनपुट और एक आउटपुट टर्मिनल। दो इनपुट टर्मिनल में क्या होता है, एक को कहते हैं Inverting टर्मिनल और दूसरे को कहते हैं non inverting terminal. Inverting terminal कौन होता है, तो Inverting टर्मिनल उसको कहते हैं जहां पे निगेटिव, जो निगेटिव साइन पे जो इनपुट Voltage कनेक्ट होता है, यानी जो टर्मिनल आपके निगेटिव पॉइंट पे कनेक्टेड होता है उसको कहते हैं Inverting टर्मिनल, और जो आपके पॉजिटिव साइन पे कनेक्टेड होता है उसको कहते हैं non-inverting टर्मिनल। तो ये वाला जो Voltage है आपका कहलाएगा non-inverting Voltage, और ये कहलाएगा inverting voltage terminal. Okay, this is called output voltage. Okay, और इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, आउटपुट से इनपुट में एक फीडबैक कनेक्ट करते हैं, either with the help of resistance और with the help of capacitance. यानी यहाँ पे हम लोग जो कनेक्ट करेंगे कनेक्शन, तो यहाँ पे या तो इसको कनेक्ट कर सकते हैं रेजिस्टेंस के थ्रू, या कनेक्ट कर सकते हैं कैपेसिटेंस के थ्रू, या फिर डायरेक्ट भी कनेक्शन होता है। तो अलग-अलग कनेक्शन से डिपेंड करता है कि ये किस तरह से हमको इसको वर्क कराना है, एज ए Integrator वर्क कराना है, एज ए differentiator वर्क कराना है, as a voltage follower work कराना है, यानी किस तरह से हमको इसको यूज करना है उसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे फीडबैक कंपोनेंट को ऐड करते हैं। क्लियर? आगे ये ऊपर में जो दिखा रहा है प्लस we set और माइनस we set, ये क्या है? अब हुआ ये प्लस we set और माइनस we set क्या है? तो ये है आपका ऑपरेटिंग Voltage, यानी आपको operational amplifier को कितने Voltage में ऑपरेट करना है, यानी 0 से लेकर 15 वोल्ट के बीच में इसको ऑपरेट करना है सपोज, तो प्लस we set आपका हो जाएगा 15 वोल्ट और माइनस we set जो है वो आपका हो जाएगा 0 वोल्ट। ओके, तो यानी हाईएस्ट Voltage का कितना हो गया 15 और लोएस्ट Voltage क्या हो गया इसका 0 वोल्ट। तो इसके आगे हम लोग जब देखेंगे कि एज ए जब कंपैरेटर इसको यूज करेंगे, यानी operational amplifier का यूज एज ए हम लोग जब कंपैरेटर करते हैं दो इनपुट टर्म, दो इनपुट Voltage को कंपेयर करने के लिए, तो आपका आउटपुट जो होता है जब फीडबैक इस्तेमाल नहीं करेंगे, कंपैरेटर की तरह कब ये यूज होता है, जब इसमें फीडबैक कनेक्ट नहीं होता है, तो उस टाइम में देखेंगे कि ये जो आउटपुट Voltage जो होता है वो या तो प्लस we set पे जाके सैचुरेट कर जाता है या माइनस we set पे जाके सैचुरेट कर जाता है, यानी या तो उसका Voltage क्या हो जाएगा, हाई हो जाएगा या लो हो जाएगा। प्लस we set का मतलब मैक्सिमम वैल्यू, तो मैक्सिमम वैल्यू को डिजिटल में क्या कहता है 1, और मिनिमम वैल्यू को डिजिटल में क्या कहता है 0। तो यही कंपैरेटर में यही चीज होता है कि दो इनपुट सिग्नल को जब हम कंपेयर करते हैं तो अगर इसका Voltage पॉजिटिव आता है, अगर इसका Voltage पॉजिटिव आता है तो आपका आउटपुट Voltage कितना हो जाता है 1 हो जाता है, यानी ये 1 को इंडिकेट करता है हाई। और अगर इसका Voltage निगेटिव आता है तो ये क्या देता है 0, यानी लो। क्लियर? तो ये सारा पॉइंट हम लोगों ने पहले मतलब कंपैरेटर में पढ़ा था, इसके लिए मैंने एक ऑलरेडी चैप्टर, एक, एक ऑलरेडी सीरीज मतलब, अ, voltage comparator का सीरीज बना के रखा है जो आपको कन्वर्टर में पढ़ना है, डेटा कन्वर्टर में, उसमें एनालॉग से डिजिटल, डिजिटल से एनालॉग में इसका एप्लीकेशन है। इसीलिए मैंने इसको यहाँ पे आपको बताया कि जब हम लोग एज ए कंपैरेटर इसको यूज करेंगे तो ये we set और माइनस we set क्या करेगा। तो प्लस we set का मतलब हो गया जब यहाँ पे पॉजिटिव Voltage आएगा तो ये आउटपुट देगा 1, यानी जो मैक्सिमम Voltage है वो यहाँ पे आएगा। जब माइनस we set कहेंगे तो जो मिनिमम Voltage है वो यहाँ पे आ जाएगा जब इसका निगेटिव Voltage होगा तो। ओके, तो आपसे कोई पूछेगा अगर बेसिकली डेफिनेशन कि what is op-amp, तो सिंपल बता सकते हैं op-amp क्या है, एक है वो एक Voltage amplifier है जो किसकी तरह काम करता है, दो तरह से काम करता है, एक as a performing of mathematical operation, यानी ये मैथमेटिकल ऑपरेशन को परफॉर्म करने का काम करता है, और दूसरा ये एम्पलीफिकेशन का काम करता है। तो मैंने दोनों चीज़ को यहाँ पे मेंशन कर रखा है, मेंशन कर रखा है। देखिए ये तो आपको बताया गया कि operational amplifier जिसको हम op-amp shortcut में कहते हैं, ये एक Voltage एम्पलीफाइंग डिवाइस है, यानी जो भी इनपुट अप्लाई करेंगे उसको एम्पलीफाई करके देगा output. Okay, design to use डिजाइन टू मतलब fundamentally a voltage amplifying device design to use external feedback component such as resistor capacitor between input and output. कह रहा है कि हम लोग इसमें क्या करते हैं, एक फीडबैक कनेक्ट कर रहते हैं जो आउटपुट से इनपुट की तरफ कनेक्ट होता है। और यहाँ पे क्या हो सकता है, फीडबैक में हम लोग कोई भी कंपोनेंट यूज कर सकते हैं, रजिस्टर हो सकता है, कैपेसिटर हो सकता है, या फिर डायरेक्ट भी हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं। तो उस पर ये किस पे डिपेंड करता है, क्या कंपोनेंट यहाँ पे फीडबैक में ऐड होगा वो डिपेंड करता है इसके एप्लीकेशन पे कि हम लोग इसको कैसे यूज करना चाहते हैं। क्लियर? तो हम लोग धीरे धीरे जब आएंगे तो अपने आप समझ में आने लगेगा कि यहाँ पे कनेक्ट अगर कैपेसिटर होगा और यहाँ पे रजिस्टर अगर कनेक्ट है तो ये किसकी तरह वर्क करेगा, अगर उल्टा कर देंगे तब ये किसकी तरह वर्क करेगा, और अगर डायरेक्ट कनेक्ट कर देंगे तब ये किसकी तरह वर्क करेगा। तो ये हम लोग बारी बारी से आगे देखेंगे। तो अभी बेसिकली इसमें मैंने एक्सप्लेन किया इसके टर्मिनल के बारे में कि Inverting टर्मिनल और non-inverting, यानी तीन टर्मिनल होता है, दो इनपुट में एक आउटपुट में। दो इनपुट में जो होता है उसमें दो तरह का टर्मिनल होता है, एक कहते हैं Inverting टर्मिनल, दूसरे को कहते हैं non-inverting. जिसमें निगेटिव साइन के साथ जो टर्मिनल कनेक्ट होता है उसको Inverting कहते हैं, जो पॉजिटिव साइन के साथ जो टर्मिनल कनेक्ट होता है उसको non-inverting कहते हैं। आउटपुट तो आपको ऑलरेडी दिखाई देगा। और ये दोनों क्या कहलाता है, plus V sat minus V sat, जो कि क्या है आपका सप्लाई होता है ऑपरेशनल एम्पलीफायर को जो सप्लाई हम लोग देते हैं जिस पे ऑपरेट करते हैं वो यहाँ होता है। यहाँ मैंने एक डेफिनेशन जो शॉर्टकट में आपको लिख, लिख, लिख रखा है, जो अभी मैंने बोला था, ये सबसे सिंपल और शॉर्टकट डेफिनेशन है जो कभी भी आप कहीं भी लिख सकते हैं और 100% आपको क्या हो सकता है मार्क्स मिलता है उसके ऊपर। तो ये क्या है, सिंपली क्या है, what is op-amp, तो आप कह सकते हैं it is a device या electronics device which can perform mathematical operation like addition, subtraction, integration, differentiation, etc as well as amplification. ये मतलब और जो मैंने शुरू में बोला वही चीज़ है कि ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो एम्पलीफिकेशन का भी काम करता है, साथ में मैथमेटिकल, मैथमेटिकल ऑपरेशन को भी परफॉर्म करता है, जैसे addition, subtraction, multiplication, integration, differentiation सबको परफॉर्म करता है। ओके, तो ये इतना इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं हम लोग इसके डिटेल के स्टडी के ऊपर कि ये कितने तरह का होता है, कैसे कैसे कनेक्ट करेंगे तो क्या क्या परफॉर्म करेगा। तो देखिए सबसे पहला basic Inverting non-inverting configuration कैसा होता है। तो Inverting जब op-amp ड्रा करना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, Inverting का मतलब होता है निगेटिव टर्मिनल पे आपको इनपुट अप्लाई करना है। मालूम है Inverting का मतलब माइनस वाला जो साइन है वहां पे इनपुट अप्लाई करना है। तो माइनस वाला कौन है, ये टर्मिनल है, तो इस पे आपने क्या किया, इनपुट को अप्लाई कर दिया। तो पॉजिटिव जो है non-inverting है वो क्या होगा, उसको ग्राउंड कर देंगे। पॉजिटिव जो non-inverting होता है उसको क्या करेंगे, ग्राउंड कर देंगे। मैंने कहा था आपको एक फीडबैक कनेक्ट होता है आउटपुट से इनपुट की तरफ, तो ये देखिए ये एक फीडबैक कनेक्ट है आउटपुट से इनपुट की तरफ, जिसमें फीडबैक कंपोनेंट क्या है, एक रेजिस्टेंस को लिया गया, सिंपल एक रेजिस्टेंस को लिया गया। तो इस तरह का op-amp configuration जिसमें एक फीडबैक कंपोनेंट एक रेजिस्टेंस हो और इनपुट टर्मिनल किस पे अप्लाई हो, आपका Inverting पे अप्लाई हो, non-inverting क्या हो, ग्राउंडेड हो। तो इस तरह का configuration ऑफ op-amp कहलाता है Inverting op-amp, ये कहलाता है Inverting op-amp। अगर हम इसको उल्टा कर दें, यहाँ पे क्या किया हम लोगों ने, निगेटिव टर्मिनल पे आपको Voltage अप्लाई किया था, अगर हम लोग पॉजिटिव टर्मिनल पे Voltage अप्लाई करें और निगेटिव को ग्राउंड कर दें, निगेटिव को ग्राउंड कर दें, फीडबैक तो अपनी जगह पे है, ठीक है, ये उल्टा कर दिया गया, नीचे से ऊपर कर दिया गया। ना क्या आप समझिएगा कि सर ये भी तो वैसे ही था, ये भी वैसे ही था, फिर क्या था। देखिए यहाँ ध्यान से देखिए, ये निगेटिव टर्मिनल पे इनपुट अप्लाई है, जबकि यहाँ पे इनपुट जो अप्लाई हो रहा है वो पॉजिटिव टर्मिनल पे है, इसीलिए इसको हम लोग कहते हैं non-inverting, इसी को कहते हैं Inverting. Inverting का मतलब क्या, उल्टा।
तो निगेटिव पे जब अप्लाई करेंगे तो ये फेज शिफ्ट वन एट्टी करके उल्टा कर देगा, जबकि यहाँ पे क्या पॉजिटिव पे अप्लाई है तो ये फेज शिफ्ट नहीं करेगा, बल्कि ये कहलाएगा नॉन Inverting. तो जब op-amp को हम लोग इस तरह से कनेक्ट करते हैं कि पॉजिटिव टर्मिनल पे इनपुट अप्लाई करें, पॉजिटिव टर्मिनल पे इनपुट सिग्नल अप्लाई करें और निगेटिव टर्मिनल को ग्राउंड कर देते हैं, तो इस तरह का configuration op-amp का कहलाता है नॉन Inverting op-amp। और जब उल्टा कर देते हैं तो क्या मिलता है, Inverting op-amp। अब देखिए यहाँ एक और चीज़ है, गेन। गेन क्या है? तो मैंने अभी आपको बताया था, इससे पहले वाले लेक्चर में बताया था गेन क्या होता है। तो गेन होता है output voltage divide by input voltage, तो उसको कहते हैं Voltage गेन। यानी जब भी कभी आपको गेन निकालना हो तो ये क्या है, Voltage, क्योंकि हम लोगों को पता है op-amp जो है वो है Voltage एम्पलीफाइंग डिवाइस है, यानी इसके इनपुट में भी हम लोग Voltage अप्लाई करते हैं, आउटपुट में भी हमको Voltage मिलता है। जबकि आपका बीजेटी क्या होता है, करंट एम्पलीफाइंग डिवाइस है। वहाँ क्या होता है, हम लोग इनपुट में भी करंट अप्लाई करते हैं, आउटपुट में भी करंट होता है, जैसे base current, collector current, emitter current उसमें था। इसमें क्या होगा, इनपुट Voltage, आउटपुट Voltage, ये Voltage के फॉर्म में है। तो यहाँ पे जो गोन गेन मिलेगा हम लोगों को उसका नाम होगा Voltage गेन। तो किसी भी op-amp का Voltage गेन किस पे डिपेंड करता है, वो डिपेंड करता है कि उसके अंदर फीडबैक रेजिस्टेंस क्या लगा हुआ है, ठीक है। यानी फीडबैक रेजिस्टेंस के अकॉर्डिंग ही आपका आउटपुट Voltage होगा और इनपुट रेजिस्टेंस क्या है उसके अकॉर्डिंग आपका इनपुट Voltage होगा। तो simply output voltage divide by input voltage will give you gain of the Inverting. तो गेन ऑफ द Inverting की बात करेंगे तो आउटपुट Voltage क्या होता है, जो भी करंट इसमें जाएगा I into R F output voltage हो जाएगा। इनपुट Voltage क्या हो जाएगा, मान लीजिए कोई भी करंट यहाँ से चला आई, ओके, तो इनपुट Voltage क्या हो जाएगा, आई इंटू आर इन, यानी आपका वी इन अगर बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, आई इंटू आर इन हो जाएगा, ओके। वी आउट बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, वी आउट क्या होता है, ये करंट यहाँ से आने के बाद यहाँ कोई करंट नहीं जाता है इसके अंदर, यानी ऑपरेशनल एम्पलीफायर के अंदर कोई करंट नहीं जाता है, क्योंकि इसका इनपुट इंपिडेंस क्या होता है, इनफाइनाइट माना जाता है। आइडियल ऑपरेशनल एम्पलीफायर जो डिवाइस होता है उसका इनपुट इंपिडेंस क्या माना जाता है, इनफाइनाइट माना जाता है। इसीलिए जब इनफाइनाइट इनपुट इंपिडेंस है तो इसके अंदर कोई करंट नहीं जाएगा। तो कोई करंट जब इसके अंदर नहीं जाएगा तो सारा करंट यहाँ से होते हुए कहाँ जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा। तो यहाँ से अगर आई आ रहा है तो यही करंट यहाँ भी आएगा आई, ओके। तो ये क्या हो जाएगा, आई इंटू आर एफ हो जाएगा। क्लियर। तो हम पूछेंगे कि V out by V in कितना हो जाएगा, तो वी आउट कितना हो गया, आई इंटू आर एफ, और वी इन कितना हो जाएगा, I into R in, I से आई कट जाएगा तो बचेगा क्या, R F by R in, ये बचेगा ना। इसीलिए यहाँ पे जो लिखा गया गेन वो लिखा गया V out by V in equal to R F by R in. Clear. तो ये आपसे कोई पूछेगा Inverting op-amp का Voltage गेन क्या होता है, तो R F upon R in. R F क्या है, फीडबैक रेजिस्टेंस, आर इन क्या है, इनपुट रेजिस्टेंस। इन दोनों को जब डिवाइड कर देते हैं तो हम लोगों को मिल जाता है voltage gain of Inverting op-amp मिल जाता है। क्लियर।
ठीक उसी तरह से जब आप नॉन Inverting का Voltage गेन निकालेंगे तो उसमें भी क्या करेंगे, आउटपुट Voltage निकालेंगे, फिर इनपुट Voltage को निकालेंगे और दोनों को जब डिवाइड करेंगे तो आपको नॉन Inverting op-amp का Voltage गेन मिल जाएगा, जो कि एक किसके बराबर होगा, वो बराबर होगा one plus R F upon R in के बराबर होगा। वो किसके बराबर होगा, one plus R F upon R in के बराबर होता है। ये V out by V in जो होता है वो होता है R F upon R in, साथ में निगेटिव सप्लाई होता है। निगेटिव क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो टर्मिनल जो होता है वो निगेटिव टर्मिनल Voltage अप्लाई होता है, तो इसलिए इसका आउटपुट Voltage गेन जो होता है minus R F upon R in R in होता है, और इसका कितना होता है one plus R F upon R in होता है। ओके, तो ये आपका बेसिक था। ये है Inverting op-amp, ये है नॉन Inverting op-amp. इसमें भी निकालना होता है तो क्या करते हैं, सिंपली में देखिए इसमें कैसे ये मतलब टर्मिनल से कैसे निकालता है। देखिए ये एक और चीज़ मैं बता देता हूँ यहाँ पे, ऐसे हालांकि मुझे इसको डिटेल में नहीं बताना है, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि थोड़ा बहुत आपको समझा दिया जाए ताकि आप आसानी से इसका प्रॉब्लम जो है न्यूमेरिकल जो है इसके ऊपर वो भी सॉल्व कर पाएँ। तो देखिए कहा मैंने दो चीज़ कहा इसमें, एक कहा कि जो भी करंट यहाँ से आएगा वो सीधा होते हुए यहाँ चला जाएगा, इसमें कोई करंट नहीं जाएगा, क्लियर। दूसरा क्या है, ये जो ग्राउंड टर्मिनल होता है ये इन दोनों Inverting और नॉन Inverting टर्मिनल में से अगर एक टर्मिनल को हम लोग ग्राउंड कर देते हैं और जब ये ग्राउंड हो जाता है तो ये टर्मिनल जो भी यहाँ पे Voltage होगा वो टर्मिनल इससे आगे कनेक्ट हो जाता है। इसको कहते हैं वर्चुअल शॉर्ट। इसको क्या कहते हैं, वर्चुअल शॉर्ट कॉन्सेप्ट। यानी अगर आपने एक टर्मिनल पे इनपुट अप्लाई किया है, दूसरे टर्मिनल को आपने अगर ग्राउंड कर दिया है तो ये ग्राउंड टर्मिनल का जो सप्लाई होगा वो आके इससे वर्चुअली शॉर्ट कर जाएगा और यहाँ पे का पोटेंशियल क्या हो जाएगा, यहाँ पे पोटेंशियल जीरो है तो यहाँ पे का भी पोटेंशियल कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये क्या है आपका we out है, यानी we not मान लीजिए। ये क्या है आपका वी इन है, ठीक है। तो ये इस टर्मिनल का, इस पॉइंट का नाम दे दीजिए मान लीजिए पी, ठीक है, एट पी टर्मिनल। तो पी टर्मिनल पे क्या हो जाएगा, हम केसीएल अगर अप्लाई करेंगे, नोड एनालिसिस, नोड एनालिसिस जब लगाएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि यहाँ से क्या हो जाएगा, एक करंट यहाँ से आ रहा है ऐसे होते हुए और ऐसे चला जा रहा है, यही नहीं हो रहा है, ये करंट ऐसे आ रहा है ऐसे होते हुए चला जाएगा। तो हम लोग नोड एनालिसिस अगर लगाएंगे तो यहाँ से लिख सकते हैं V in minus zero divide by R in, okay, equal to हो जाएगा zero minus V out divide by R F. ये हो जाएगा अगर आपको करंट का डायरेक्शन पता होता है तब। अगर आपका करंट का डायरेक्शन नहीं पता होता तो हम लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट नोड को क्या करते हैं, हायर पोटेंशियल पे ट्रीट करते हैं कि मान लेते हैं कि नोड जो है वो हायर पोटेंशियल पे है और हम लोग अपने मन से कहते हैं कि नोड से करंट इधर भी निकल रहा है और इधर भी निकल रहा है। तो उस केस में जब एक हम लोग केसीएल का एक इक्वेशन मतलब नोड एनालिसिस का इक्वेशन लिखते हैं तो क्या लिखेंगे, zero minus V in divide by R in. क्या लिखेंगे, zero minus V in divide by R in. फिर उसके बाद इधर से जो करंट निकल रहा है उसको क्या देंगे, प्लस, क्या लिखेंगे, zero minus V out divide by R F equal to क्या लिखेंगे, जीरो। इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा हम लोगों का वैल्यू, इसको सॉल्व करेंगे तो इसको उधर भेजना पड़ेगा, उसको उधर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, minus V in divide by R in, okay, equal to कितना, ये निगेटिव है, ये उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, V naught divide by R F हो जाएगा, हो जाएगा, कोई दिक्कत?
I hope नहीं। ओके, तो आपको क्या हो जाएगा, V naught upon V in बराबर कितना हो जाएगा, ये आर एफ इधर आ जाएगा, माइनस पहले से है, आर एफ अपॉन कितना हो जाएगा, आर इन हो जाएगा। तो V naught upon V in का जब वैल्यू आप निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, minus R F upon R in आ जाएगा। और V naught upon V in को क्या कहते हैं, Voltage गेन कहते हैं, यही नहीं है voltage gain, V naught upon V in, यानी output voltage divide by input voltage. तो इसीलिए जब हम लोग Inverting टर्मिनल का करंट इक्वेशन सॉल्व करते हैं तो हम लोगों को जो गेन मिलता है वो क्या होता है, minus R F upon R in होता है। तो यहाँ पे माइनस होगा, minus R F upon R in होगा। जबकि नॉन Inverting टर्मिनल का सॉल्व करेंगे सेम उसी तरह से, तो हम लोगों को क्या मिलेगा, मिलेगा one plus R F upon R in. अगर सॉल्व करने के लिए इसको मैं पूछूँ कि कैसे सॉल्व होगा, तो I hope आप लोग अगर नोड एनालिसिस पढ़ा है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। और अगर आपने नोड एनालिसिस, केसीएल, केवीएल ये सब नहीं पढ़ा है तो मेरा सजेशन है कि पहले वो सब सीखिए और उसके बाद op-amp को ट्राई कीजिए, क्योंकि ऑपरेशनल एम्पलीफायर के लिए आपको नोड एनालिसिस आना ज़रूरी है। ठीक है, तो इसमें क्या हो जाएगा, इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ये वर्चुअल शॉर्ट के कॉन्सेप्ट पे अगर बात करेंगे तो ये Voltage जो होगा वो यहाँ पे आ जाएगा, यानी यहाँ का Voltage हो जाएगा वी इन, ये तो जीरो है ऑलरेडी। तो यहाँ अगर केसीएल का वीएल अप्लाई करेंगे तो फिर से क्या हो जाएगा, इसको हम हायर पोटेंशियल मान लें, हायर पोटेंशियल मान लेंगे तो यहाँ करंट जाएगा, यहाँ करंट जाएगा। इसका लिखेंगे V in minus zero divide by R in, इसको लिखेंगे V in minus V out divide by R F, then solve करेंगे V out by V in निकालेंगे तो आएगा one plus R F upon R in आएगा। करके देखिएगा यही आएगा। ओके, I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया हो कि Voltage गेन Inverting टर्मिनल का कैसे निकालते हैं, Voltage gain non inverting terminal का कैसे निकालते हैं। तो ये दो एप्लीकेशन मैंने बताया कि op-amp जो होता है वो दो configuration में पाया जाता है, एक Inverting configuration में, दूसरा नॉन Inverting. इन्हीं दोनों को यूज करके डिफरेंट डिफरेंट इसका एप्लीकेशन बनाया जाता है। जैसे as a adding some adding amplifier यानी एडिशन का काम किया जाता है, एज ए डिफरेंस एम्पलीफायर मतलब सब्ट्रैक्शन का काम किया जाता है, एज ए Integrator मतलब इंटीग्रेशन करने के लिए इस्तेमाल होता है, एज ए differentiator तो डिफरेंशिएटर डिफरेंशिएशन करना होता है वहाँ पे यूज होता है। तो अलग अलग इसका एप्लीकेशन इसकी इसी दो इसी दो configuration को यूज करके बनाया जाता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं एक साथ एक पिक्चर में सारे configuration को। तो देखिए ये मैंने एक पिक्चर सेलेक्ट किया है जो इंटरनेट से लिया गया है। इस पिक्चर में मैंने क्या किया है, सारे configuration को एक साथ दिखाया। ठीक है, इस पिक्चर में ऑलरेडी सारे configuration को एक साथ दिखाया हुआ है, जिसमें आप देख सकते हैं सबसे पहला बात करें हम लोग Inverting. तो देखिए बेसिकली Inverting अभी हम लोग देख के आए कि जिसमें Inverting यानी माइनस टर्मिनल पे जहाँ पे माइनस होगा वहाँ पे इनपुट अप्लाई होगा। तो ये वाला क्या है आपका ट्रांजिस्टर configuration, Inverting amplifier है, जिसका आउटपुट क्या होता है यानी गेन क्या होता है, V out by V in कर देंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस आगे लगा हुआ है, minus R F upon R in. R F का मतलब क्या है, फीडबैक। तो फीडबैक में यहाँ क्या लिखा हुआ है, are to लिखा हुआ है, और आर इन में क्या लिखा हुआ है, आर वन लिखा होता है, minus R two upon R one हो जाएगा। Clear. Non inverting, non inverting में हम लोग one upon one plus R F upon R in यानी one plus R two upon R one आ जाएगा। क्लियर।
आगे हम लोग बात करें समिंग एम्पलीफायर। समिंग एम्पलीफायर देखिए, ये दोनों अभी मैं छोड़ रहा हूँ, ये दोनों कभी मैं आऊँगा वापस होके, तो यहाँ पे बात करें समिंग एम्पलीफायर मतलब एज ए adder. Adder कैसे यूज होता है कि क्या कीजिए, Inverting पे दो तीन ठो इनपुट लगा दीजिए, जैसे we one लगा दिया, we to लगा दिया, we three लगा दिया, सो ऑन, ढेर सारा R one R two R three करके ढेर सारा टर्मिनल यहाँ पे जोड़ दिया। तो आउटपुट जो मिलेगा वो क्या हो जाएगा, आउटपुट होगा V one upon R one, V two upon R two, V three upon R three, ये इस फॉर्म में सम करता हुआ मिल जाएगा। यानी जो भी इनपुट Voltage आप अप्लाई कीजिएगा सबको जोड़ के आउटपुट मिलेगा, V one plus V two plus V three plus V four so on. अगर आपका आर एफ और आर इन यानी यहाँ पे जो फीडबैक इस्तेमाल हो जाए रेजिस्टेंस, और ये R one R two R three जो अप्लाई करना है, अगर ये दोनों आपस में बराबर हो जाए तो ये आर एफ, मान लीजिए आर एफ का वैल्यू दो ओम है suppose, R one R two R three भी दो ओम है, तो ये कॉमन निकल जाएगा बाहर। आर एफ से क्या हो जाएगा, ये R one R two R three सब कॉमन हो जाएगा तो कैंसिल हो जाएगा, बचेगा अंदर में क्या, अंदर में बचेगा V out equal to minus V one plus V two plus V three plus V four so on बचेगा। तो ये सारा क्या दिखाई दे रहा है, सबको जोड़ रहा है, यानी जो भी इनपुट आप अप्लाई कर रहे हैं सबको एक साथ ऐड कर दे रहा है। तो इस तरह का एम्पलीफायर जो कहलाता है वो कहलाता है समिंग एम्पलीफायर। ओके, इसको कहते हैं एडिशन यानी एडिंग एम्पलीफायर या समिंग एम्पलीफायर, क्योंकि ये सारे इनपुट Voltage को ऐड करके आउटपुट Voltage देता है। क्लियर? ये Inverting समिंग है, क्यों? क्योंकि हम लोग जो इनपुट अप्लाई किया है वो Inverting टर्मिनल पर अप्लाई किया है। अगर हम लोग नॉन Inverting पर अप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा नॉन Inverting समिंग एम्पलीफायर। उस केस में आएगा माइनस नहीं होगा बल्कि V one plus V two plus V three so on होगा। क्लियर? आगे देखिए, हम बात करें डिफरेंस एम्पलीफायर। डिफरेंस का मतलब क्या हो गया, सब्सट्रैक्शन। सब्सट्रैक्शन जब हम लोगों को करना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, Inverting पे we one को अप्लाई किया है, नॉन Inverting पे we to को अप्लाई किया है, तो और ये क्या है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जो ग्राउंडेड है। क्लियर? तो इस केस में जो आउटपुट आपको मिलेगा, इस केस में जो सॉल्व करने के बाद सिंपली सबको क्या करना है, सबको नोड एनालिसिस लगाना और सॉल्व कर देना। जैसे नोड एनालिसिस मैंने आपको Inverting में लगा के दिखाया, वैसे ही सारे पे नोड एनालिसिस लगाना, सॉल्व कर देना, आउटपुट Voltage मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो आउटपुट Voltage आपका आएगा वो क्या आएगा, वो आएगा V two, V two minus V one आएगा। यानी जो आप Inverting पे अप्लाई कीजिएगा, Inverting पे क्या अप्लाई किया we one, और नॉन Inverting क्या अप्लाई किया we to, तो प्लस में कौन है, we two plus में है, we two plus पे अप्लाई है, प्लस साइन पे, we one क्या है Inverting पे यानी माइनस पे अप्लाई है, तो ये आउटपुट क्या देगा V two minus V one. Clear? तो ये क्या हो गया, डिफरेंस हो गया, दोनों को घटा रहा है, यानी जो भी we to का Voltage होगा उसको we one से घटा दिया जाएगा, तो आउटपुट क्या आएगा, डिफरेंस को देगा, इसीलिए इसका नाम है डिफरेंस एम्पलीफायर कहते हैं। ओके, ये है differentiator, ये डिफरेंस कहलाता है, डिफरेंशियल या डिफरेंस एम्पलीफायर कहते हैं इसको, और इसको कहते हैं differentiator. ठीक है, याद रखिएगा, differentiator और Integrator एक चीज हो गया, यानी इंटीग्रेशन का काम करेगा, ये डिफरेंशिएशन का काम करेगा। मैथमेटिकल ऑपरेशन हो गया, मतलब ये इंटीग्रेशन करेगा, ये डिफरेंशिएशन करेगा, लेकिन ये क्या करेगा, ये करेगा सब्सट्रैक्शन, ये करेगा एडिशन। तो Integrator में क्या होता है, डिफरेंस Integrator में क्या है कि अगर फीडबैक में रेजिस्टेंस ना लगा के बल्कि आप कैपेसिटर लगा दें, फीडबैक जो यहाँ पे फीडबैक जो यही ना फीडबैक पाथ आउटपुट से इनपुट को जो कनेक्ट कर रहे हैं, तो अगर फीडबैक में इन रेजिस्टर की जगह आप कैपेसिटर लगा देते हैं तो ऐसा op-amp जो होता है वो कहलाता है Integrator. ऐसा op-amp क्या कहलाता है? Integrator. और इसका आउटपुट क्या आता है? तो इसका आउटपुट जो आपको मिलता है वो इस तरह से मिलता है। मैं दिखा देता हूँ आपको कैसा आउटपुट मिलेगा। तो यहाँ पे जो आउटपुट लिखा हुआ है वो ठीक से नहीं लिखा हुआ, इसलिए मैं ठीक से यहाँ पे लिख देता हूँ। यहाँ पे इंटीग्रेशन छूटा हुआ है ऑलरेडी, ठीक है। तो ये कैसा हो जाता है, ये आता है V out equal to one by R C integration V in D T. ये आउटपुट आता है इसका यहाँ पे। इसका मतलब क्या हो गया, जो भी इनपुट अप्लाई कीजिएगा उसका इंटीग्रेशन होगा, इंटीग्रेशन होगा और बाहर में क्या है minus one by R C से मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो आउटपुट क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ इनपुट देगा, यानी इनपुट को, इनपुट को इंटीग्रेट करके जो आउटपुट आएगा वही आपको यहाँ पे मिलेगा। इसीलिए इस तरह के एम्पलीफायर को कहते हैं Integrator amplifier. अगला जो है वो है differentiator. Differentiator इसका उल्टा होता है। Integrator में यहाँ पे कैपेसिटर लगा होता है, differentiator में क्या हो जाएगा, ये कैपेसिटर यहाँ आ जाएगा, ये रेजिस्टर यहाँ आ जाएगा, उल्टा। तो ये देखिए यहीं पे आप यहाँ पे ऐसा ही है, रेजिस्टर यहाँ फीडबैक में आ गया, कैपेसिटर आपका यहाँ आ गया। तो इसका क्या हो जाएगा आउटपुट, तो इसका आउटपुट जो होता है वो हो जाता है सिंपली इनपुट को डिफरेंशिएशन कर दिया जाता है। यहाँ पे क्या है, इनपुट को इंटीग्रेशन किया गया, इनपुट का इंटीग्रेशन किया गया, यहाँ पे इनपुट का डिफरेंशिएशन कर देंगे तो differentiator मिल जाएगा। तो हम लोग आउटपुट देख लें इसका लिख के एक बार, वैसे वहाँ पे लिखा हुआ है, पिक्चर में तो लिखा ही हुआ है, लेकिन कुछ थोड़ा बहुत माइनर माइनर क्या है फॉल्ट है, इसीलिए मैं उसको सही करके आपको लिखता जा रहा हूँ बारी बारी से। तो देखिए यहाँ पे इसका आउटपुट क्या हो जाएगा, इसका आउटपुट निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, इसका आउटपुट आएगा V out equal to minus R C, ठीक है, D V in divide by D T. तो डी बाई डी टी क्या होता है, डिफरेंशिएशन होता है। इसका डिफरेंशिएशन इनपुट Voltage का डिफरेंशिएशन, इसीलिए इसको differentiator कहा जाता है। क्लियर। अब आते हैं दो जो मैंने छोड़ दिया था उसको मैं जाता हूँ, इसको कहते हैं Voltage follower, ठीक है। ये Voltage follower क्या है कि अभी हम लोग देखा सब में जितना भी अभी हम लोग पढ़ा, जितना भी inverting, non inverting, summing, difference यानी subtractor, adder, subtractor, integrator, सब में क्या था, फीडबैक में रेजिस्टेंस लगा हुआ था या कैपेसिटेंस कुछ ना कुछ लगा हुआ था। लेकिन यहाँ क्या है, फीडबैक में कोई भी रेजिस्टेंस या कैपेसिटेंस नहीं लगा हुआ, बल्कि डायरेक्ट फीडबैक को कनेक्ट कर दिया गया, डायरेक्ट फीडबैक को कनेक्ट कर दिया गया। तो इस तरह का op-amp configuration कहलाता है Voltage follower. इस तरह का op-amp configuration जो होता है वो कहलाता है Voltage follower. इस केस में जो वी इन होगा यहाँ पे, जो आपका वी इन होगा वही वी आउट होगा। तो वी आउट और वी इन जब बराबर हो गया तो गेन क्या हो जाएगा, V out by V in, V out by V in, मतलब जब दोनों बराबर हो जाएगा तो कितना हो जाएगा गेन, गेन हो जाएगा वन। इसीलिए Voltage follower एक ऐसा op-amp का configuration है जिसका Voltage गेन कितना होता है, वन होता है, यानी यूनिटी होता है। यूनिटी का मतलब वन। ओके, तो ये ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन में पूछा जाता है कि Voltage follower का Voltage गेन कितना होता है, तो यूनिटी या वन होता है। क्यों? क्योंकि इसमें जो होता है आपको आउटपुट से इनपुट का जो फीडबैक होता है वो डायरेक्ट कनेक्टेड होता है, कोई भी रेजिस्टेंस नहीं होता है, जिसकी वजह से आउटपुट और इनपुट का Voltage क्या होता है, बराबर हो जाता है, गेन कितना हो जाता है, वन हो जाता है। क्लियर। अब लास्ट बच गया जो है Voltage comparator. Voltage comparator ये हम लोगों को पढ़ा है, देखिएगा आप जब पढ़िएगा टॉपिक को, ये डेटा कन्वर्टर टॉपिक को पढ़ेगा तो इस इस ऑपरेशनल एम्पलीफायर का बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया, हर जगह इसी को लगाया गया, इसी को यूज़ किया गया। तो हम लोग पढ़ा था वहाँ पे कि op-amp को हम लोग एज ए कंपैरेटर यूज़ करते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा, इसमें इसमें और बाकी सारे में क्या डिफरेंस है, बाकी सारे में फीडबैक रेजिस्टेंस है या कोई ना कोई कंपोनेंट है, जैसे कैपेसिटर है या रेजिस्टर है, या नहीं कुछ है तो कम से कम फीडबैक पाथ कनेक्ट है, आउटपुट से इनपुट में कनेक्ट है, सब में है, लेकिन इसमें कोई फीडबैक पाथ नहीं होता, इसमें कोई फीडबैक पाथ कनेक्ट नहीं होता है। सिंपली क्या होता है, ये ऑपरेट होता है V saturation plus V sat minus V sat पे, जो भी इनपुट आप इन दोनों के टर्मिनल पे अप्लाई करते हैं वो क्या करता है, इन दोनों को घटाता है, इन दोनों को घटाता है, कंपेयर करता है, और अगर इसका Voltage निगेटिव आता है घटाने के बाद, जैसे मान लीजिए V one is greater than V two, अभी क्या कह रहे हैं, V one is greater than V two, तो वी वन जब वी टू से बड़ा होगा, मान लीजिए वी वन का वैल्यू है पाँच वोल्ट, वी टू का वैल्यू है तीन वोल्ट, जब वी वन वी टू से बड़ा होगा तो आपका आउटपुट Voltage क्या आएगा, V V one minus V two, तो पाँच में से तीन घटेगा दो वोल्ट आएगा जो प्लस में होगा, तो दो वोल्ट आएगा तो क्या होगा, ये पॉजिटिव Voltage है, पॉजिटिव Voltage जब भी आता है तो ये किस, मतलब ये कंपैरेटर क्या करता है, ये डायरेक्ट इस Voltage को किस पे ले जाता है, यहाँ पे इसको कन्वर्ट कर देता है वी सैट में, प्लस वी सैट में। प्लस वी सैट का मतलब जो मैक्सिमम आपका बाइसिंग अप्लाई है, जैसे मैं ऑपरेशनल एम्पलीफायर को जो ऑपरेट कर रहा हूँ वो मान लीजिए 15 वोल्ट पे, तो इसका रेंज क्या है, जीरो से 15, यानी जीरो मिनिमम वैल्यू है, 15 वोल्ट पॉजिटिव है, तो यहाँ पे दो वोल्ट ना आके बल्कि आया क्या, 15 वोल्ट आएगा डायरेक्ट, क्योंकि ये क्या करेगा, पॉजिटिव Voltage आने पे प्लस वी सेट पे जाके सैचुरेट कर जाएगा और निगेटिव Voltage आने पे माइनस वी सेट पे लाके सैचुरेट हो जाएगा। तो अगर मान लीजिए उल्टा कर दें, वी वन का वैल्यू अगर कर दें दो वोल्ट और वी टू का वैल्यू कर दें पाँच वोल्ट, तो V one minus V two कहते हैं माइनस थ्री, तो माइनस थ्री ना आके बल्कि ये क्या चल जाएगा, नीचे माइनस वी सेट पे चल जाएगा। माइनस वी सेट का वैल्यू कितना है, जीरो है, तो यानी ये यहाँ पे जीरो देने लगेगा। और अगर प्लस वी सेट कहेंगे तो यानी पंद्रह, पंद्रह को क्या कहते हैं डिजिटल में क्या कहते हैं, हाई Voltage, हाई Voltage को कहते हैं वन, लो Voltage को कहते हैं जीरो। तो ये डिजिटल सर्किट में जब हम लोग इस्तेमाल करते हैं इस ऑपरेशनल एम्पलीफायर को, तो वहाँ पे एज ए कंपैरेटर यूज़ करते हैं, जिसमें अगर Voltage का डिफरेंस, इन दोनों Voltage का डिफरेंस अगर पॉजिटिव आता है तो यहाँ आउटपुट वन हो जाता है, और अगर दोनों Voltage का डिफरेंस निगेटिव आता है तो यहाँ पे आउटपुट क्या आता है, जीरो हो जाता है। Clear? I hope operational amplifier आपको अच्छे से समझ में आ गया हो और इसका बेसिक एप्लीकेशन कैसे कैसे काम करता है और ये किस तरह से डिटेल में मैंने आपको एक्सप्लेन किया है सारे चीज़ का गेन वगैरह सब कुछ, और इसका बेसिक एप्लीकेशन कि क्यों फीडबैक पाथ में आपका रेजिस्टेंस लगाने से क्या हो रहा है, कैपेसिटर लगाने से क्या हो रहा है, Integrator लगाने से क्या हो रहा है, और इसका डिफरेंट डिफरेंट आउटपुट क्या आ रहा है, गेन क्या आ रहा है, साथ में इसको Voltage follower जब बनाते हैं तो कैसे पहचानेंगे ये Voltage follower है, इसका Voltage गेन कितना होगा, जब कंपैरेटर Voltage comparator की तरह यूज़ करेंगे तब उसका आउटपुट Voltage कैसे सैचुरेट करेगा प्लस वी सेट और माइनस वी सेट के बीच में, ये सब कुछ हम लोगों ने इसमें डिटेल में आज पढ़ लिया। तो I hope आपको ऑपरेशनल एम्पलीफायर अच्छे से क्लियर हो गया होगा। Thank you so much for watching this. We will meet in the next lecture.